जय हिंद साथियों, Bihar STET जो है उसके एक पर एक न्यूज आते जा रहे हैं। जिस तरीके से छठे चरण की बहाली को रोका गया, उसके बाद सातवें चरण के लिए जिस प्रकार से लोग जुटे हुए हैं उसको देखते हुए सरकार भी समय समय पर एक नोटिस जारी करती रहती है ताकि उन लोगों को भी कुछ वक्त मिल जाए कि बहाली प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए और जो आंदोलन है या जो भी चीज़ें हैं उनको थोड़ा सा रोकने का मौका मिल जाए। जी, फिर से एसटीटी में एक Latest News आया है कि जारी हुआ नया नोटिस। देखिए क्या हुआ है जारी, थोड़ा आप भी जान लें। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एसटीटी 2019 के पेपर वन एवं पेपर टू में विषयवार एवं कोटिवार उपलब्ध कराई गई रिक्तियों के अनुसार चयनित अभ्यर्थी के रिजल्ट शीट में क्वालिफाइड अंकित किया जाए। जी, जो भी एसटीटी 2019 के पेपर वन और टू में विषय बारे में कोटिवार उपलब्ध कराई गई रिक्तियों के अनुसार क्वालिफाइड अंकित किया जाए। आपको पता है कि पहले भी ये घोषणा होती रही थी कि जो भी अभ्यर्थी क्वालिफाइड करेंगे यानी वही करेंगे और जो सीटों के अनुसार अपने प्राप्तांक को प्राप्त करेंगे, और वही नोटिस फिर से। दूसरा, उक्त परीक्षा में पेपर वन एवं पेपर टू में विषय बारे में कोटिवार उपलब्ध कराई गई रिक्तियों के अनुसार चयनित अभ्यर्थियों को छोड़कर शेष सभी अभ्यर्थियों के रिजल्ट शीट में डिस्क्वालिफाइड अंकित किया जाए। क्योंकि जिस तरीके से जब 21 जून को रिजल्ट आया तो उसके बाद अचानक जो है अस्सी हज़ार क्रॉस कर गया रिजल्ट, जिससे पूरी तरीके से तहलका मच गई थी पूरे अभ्यर्थियों में कि ये क्या हुआ। एक तो शिक्षा मंत्री कह रहे थे कि जितनी सीटें उतना ही रिजल्ट, तो फिर ऐसे क्यों हुआ। और तीसरा, उक्त परीक्षा के पेपर वन विषय कोड 107 विषय सामाजिक विज्ञान में निर्धारित मापदंड के अनुसार इतिहास अथवा भूगोल की परीक्षा नहीं देने वाले अभ्यर्थियों के परीक्षा फल में इनवैलिड कर परीक्षा फल प्रकाशित किया जाए। अतः उपयुक्त वर्णित मापदंड के आलोक में उक्त परीक्षा का परीक्षा फल तैयार किया जाए। जी बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए, क्योंकि तभी यह समस्या सुलझेगी। इतना रिजल्ट भारी मात्रा में देने के बाद इसका कोई अस्तित्व नहीं रह जाता। या एक तो ये उपाय है, या दूसरा उपाय यह है कि फिर से एक सुपर टेट कराई जाए और जो पास अभ्यर्थी क्वालिफाइड है उन्हीं में से और उतने ही रिजल्ट पब्लिश की जाए जितने अभ्यर्थी पास हैं। तो ये एक बेहतरीन हो सकता है कदम अभ्यर्थियों के लिए।